सरकार ने वश 2009 से राश्ट्री ग्रामिल पेजल कारिक्रम चलाया है जिसके तहट ग्रामिल शेत में रहने वाले सभी परिवारों को शुद्ध पेजल मुहिया करवाया जाना है परन्तु बड़े ही अफसोस की बात है कि इस कारिक्रम के प्रारम होने के छे वर्स बात भी वारानसी जनपत के चोला पूर प्लाग के जगदीश पूर गाउं में एक हजार आबादी के बीच सिर्फ एक हैंट पम होने से मंजु देवी सही कुल एक हजार लोगों को काफी परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है वह दिक्कत कर ला कि कितना सब की पाई धोडोले जीवू तो वह समिश्या हम लोग कहते हैं कि एक हाक्य हमनों के बेवस्ता हो जाए तो गाय भाइस वह सेरा जाती हैं बकड़ी वह सेरा जाती है पानी बिना लएका बच्चा उसकूल ना जा पाते हैं खाना पीना ना बन पर उते हैं टाइम से तो क्या चाहती है हम लोग चाहते हैं कि दिदी की एक हमनों के गड़ जाता हम लोग के बेवस्ता हो जाए हमारे यहां यह राजवर्ण जो बस्ती है इसे पानी की बहुत जटिल समस्या है और इस फूरे बिल्ट में जो एक हैर आवादी में जो है एक हैं पाईप लगी उससे यह सरवाइब नहीं कर पाएगी जैसे पीने के लिए पानी जरुवत है पशू है पशू के लिए चाहि है तो जो है तो आयात्य सरवे करने उसमें अभी समय लिये नहीं लग पाया अभी तक के लिए पानी के समस्या है यहां पर बस एक पानी लेने के लिए यूरू सबादे करते है तो तो बस आज बनवाते हैं कल बनवाते हैं फिर भी नई बनवाते हैं गाह से चंदर लग करके तो चपा कल बनता है मैं और मेरा समुदा ये चाहता है कि इस गाउं में और भी हैंट पम लगे ताकि लोगों की समस्या दूर हो सके मैं वीडियो देखने वाले आप सभी दर्शकों से अपील करना चाहती हूँ कि आप चोलापूर वीडियो के मुबाइल नंबर 94-54-46-52-88 पे कॉल करके दबाव बनाए मैं शपना वारानसी जिले के उत्तर प्रदेश से इंडिया अनहर के लिए करने के लिए आप से चाहती है